राहुल गांधी द्वारा मोदी सरनेम के खिलाफ टिपड़ी किये जाने के बाद आज गुजरात हाई कोट ने राहुल की सजा मामले में अपील को खारिज कर दिया जिसके बाद फरिदबाद में कॉंग्रेस के नेताओं और कारिकरताओं ने हर्याना प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष चौदरी उधेबान के नेतेत में राहुल गांधी के समर्थन में प्रदेशिन किया उदिवान ने कहा कि इस मामले में आगे सुप्रीम कोर्ट में अपील की जाएगी काम किया और अब उनको आगे चुनाब ना लड़े इस तरह के जो यह जो नियाय की बात नहीं है और हाई कोट के जो जिस तरह से फैसले लिए जो जो सेशन कोर्ट का जो फैसला था जिसके अगेंस्ट अपील किती राव जी ने उस पर ही टिपनी करनी चाहिए थी लेकर अपनी तरफ से और दस एड़ कर दिये तो उससे यह लगता है कि इसमें कुछ सोचने के लिए वजबूर करता है कि इसमें कुछ और इसमें क्या लेगा आज बिलकुल पूरा कॉंग्रेस पार्टी और हिंदुस्तान की जनता पूरी तरह से नहीं है तभी जाके आप इसना प्रदर्शन कर रहे हैं हमारा अपना प्रदर्शन नहीं कर सकते हैं यह लोग तंत्र है अभी व्रक्तिक है हमना हाई कोट के खलाब बोलने हैं हम हाई कोट के जैज के खलाब नहीं दो हैं मं सुप्रीम कोट में जाएंगे हम अपने नेता के साथ खड़े हैं हम राहुल जी के साथ खड़े हैं हमारा मतलब यह है यह नहीं अभी जो नहीं है व्रक्तिक शोर्ता है लेकिन हाई कोट का फैसला हाई कोट का है उस पर हम कोई परसंट चिंदने नहीं लगाना चाहते तोकि यह हाई कोट के जजबी से ही BJP से जुड़े रहें 2007 से यह पहले हुआ के गुजराट के गुजरात के एड़ है के पुजला तरफे के खुले में आजाओ उदिभान ने कहा कि हम सब राहूल गांधी के साथ हैं उन्होंने कहा कि हम हाई कोट के आदेश पर किसी प्रकार की ना तो ठिपनी कर रही हैं ना कोई प्रश्ण चिन न लगा रही हैं लेकिन हमारे सिर्फ इतना कहना है कि हम इस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जाएंगी ये भी कहा कि हमारा नयापालिका और लोगतंत्र में पूर्ण विश्वास है और हम लोगतंत्रिक आधार पर ही सरोचु नयाले का रूख इस मामले पर करेंगी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद